पेंशन भोगियों की पेंशन में सरकार की तरफ से ज़बरदस्त बढ़ोतरी हो गई है। अब दोस्तों, पेंशन लाभार्थियों को तीन हज़ार रुपये प्रति माह पेंशन दी जाएगी। साथ ही आपको बता दें कि लड़कियों को भी सरकार बारह सौ पचास रुपये ट्रांसफ़र करेगी। अब देखिए, सभी पेंशन लाभार्थी अपनी पेंशन को लेकर इंतजार कर रहे हैं कि सरकार की तरफ से कब पेंशन को ट्रांसफ़र किया जाएगा। लेकिन आपको बता दें कि सरकार की तरफ से पेंशन जारी होना प्रारंभ हो चुकी है। किन किन पेंशन लाभार्थियों के बैंक अकाउंट में पेंशन जारी की गई है उसके बारे में भी बताएंगे। साथ ही साथ किन लाभार्थियों की पेंशन में बढ़ोतरी की गई है उसके बारे में भी हम आपको जानकारी देंगे, तो आप हमारे साथ बने रहिएगा। देखिए, पेंशन भोगियों के लिए breaking news निकलकर आ रही है। सभी पेंशन लाभार्थी अपनी पेंशन को लेकर इंतजार कर रहे हैं कि सरकार पेंशन को कब जारी करेगी, लेकिन आपको बता दें कि अब वह इंतजार समाप्त हो चुका है, क्योंकि सरकार की तरफ से पेंशन को जारी करना प्रारंभ कर दिया था। दोस्तों, कई दिन पहले सरकार की तरफ से कई राज्यों में पेंशन को जारी कर दिया है और जिन लाभार्थियों को अब तक पेंशन नहीं मिली है उनको भी अब से पेंशन मिलना शुरू हो गई है। साथ ही आपको बता दें कि सरकार की तरफ से पेंशन भोगियों को और भी ज़बरदस्त तोहफा जारी किया गया है, यानी कि पेंशन में बढ़ोतरी तो की ही गई है और भी लाभार्थियों को यहाँ पर तोहफा दिया गया है। आपको बता दें कि सरकार की तरफ से लाभार्थियों के बैंक अकाउंट में अब हर महीने तीन हज़ार रुपये ट्रांसफ़र किए जाएंगे। हालांकि इससे पहले कम पेंशन मिलती थी, लेकिन अब से जो सरकार ने पहले वायदा किया था अब वह वायदा पूरा कर दिया गया है। अब पेंशन भोगियों के अकाउंट में हर महीने पेंशन बढ़ाकर ट्रांसफ़र की जाएंगी। साथ ही आपको बता दें कि लड़कियों को भी ज़बरदस्त तोहफा सरकार की तरफ से दिया जा रहा है, यानी कि लड़कियों के बैंक अकाउंट में बारह सौ पचास रुपये ट्रांसफ़र किए जाएंगे। अब यह किन लड़कियों को राशि हर महीने दी जा रही है उसके बारे में बताएंगे, किन पेंशन लाभार्थियों की पेंशन में बढ़ोतरी की गई है, चलिए उसके बारे में बता देते हैं। लेकिन आपको बता दें कि उसके लिए लाभार्थियों को कुछ महत्वपूर्ण कार्य भी करने होंगे। अगर आपके परिवार में लड़की हैं तो लड़कियों को आप बारह सौ पचास रुपये कैसे प्राप्त करा सकते हैं उसके बारे में हम आपको तमाम जानकारी देंगे। बस आप हमारे साथ अंत तक बने रहेगा, वीडियो को देखते रहेगा। देखिए, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि कई राज्य सरकारों द्वारा तिमाही पेंशन दी जाती है। आप किस राज्य में हैं, आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर अपने राज्य का नाम जरूर बताइएगा।
तभी हम आपको बता पाएंगे कि किस राज्य में कब सरकार पेंशन बढ़ोतरी करने जा रही है और कितनी पेंशन और कब जारी करेगी। लेकिन दोस्तों, कई बड़े राज्य ऐसे भी हैं जिनमें हर महीने सरकार पेंशन को ट्रांसफ़र कर रही है। तो ऐसा ही राज्य दोस्तों हरियाणा है। हरियाणा राज्य सरकार द्वारा हाल ही में जो सरकार पैसे दे रही थी वह सत्ताईस सौ पचास रुपये यानी कि दो हज़ार सात सौ पचास रुपये लाभार्थियों के बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर रही थी। लेकिन सरकार की तरफ से अब एक जनवरी 2024 से जो वायदा सरकार ने किया था वह अब दोस्तों पूरा कर दिया है। अब पेंशन बढ़ाकर ट्रांसफ़र की जाएगी। दोस्तों, लाभार्थियों के बैंक अकाउंट में जनवरी महीने से यानी कि इस महीने जो पेंशन आने वाली है वह तीन हज़ार रुपये ट्रांसफ़र की जाएंगी। अब इसमें चाहे वह वृद्धावस्था पेंशन धारक हो, दिव्यांग पेंशन धारक हो या फिर विधवा पेंशन धारक हो, सभी पेंशन लाभार्थियों को हर महीने तीन हज़ार रुपये पेंशन ट्रांसफ़र किए जाएंगे। आप किस राज्य से हैं, आपके राज्य में कितनी पेंशन मिलती है, तिमाही मिलती है या फिर हर महीने मिलती है, आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर ज़रूर बताइएगा। तीनों ही प्रकार की पेंशन लाभार्थियों को हरियाणा राज्य सरकार द्वारा बढ़ाकर पेंशन जारी करने जा रही है। तीन तीन हज़ार रुपये सीधे लाभार्थियों के बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र किए जाएंगे। अब बात आती है कि लड़कियों को सरकार की तरफ से कितने पैसे दिए जा रहे हैं और किन लड़कियों को दिए जा रहे हैं। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मध्य प्रदेश सरकार द्वारा लड़कियों को हर महीने बारह सौ पचास रुपये ट्रांसफ़र किए जा रहे हैं। यह लाभ ladli behna yojana के अंतर्गत ट्रांसफ़र किया जा रहा है। हालांकि इससे पहले यह लाभ केवल महिलाओं को ही मिलता था, लेकिन दोस्तों योजना में जो नियम निर्धारित किए गए थे उनमें बड़ा बदलाव कर दिया गया है, जिसके अंतर्गत अब अविवाहित लड़कियों को भी हर महीने बारह सौ पचास रुपये सरकार ट्रांसफ़र करेगी। सीधा बैंक अकाउंट में यह राशि ट्रांसफ़र होगी और जिन महिलाओं ने या फिर जिन लड़कियों ने ladli behna yojana में अभी तक आवेदन नहीं किया है वह आवेदन कर सकती हैं और हर महीने अपने बैंक अकाउंट में बारह सौ पचास रुपये ले सकती हैं। तो दोस्तों, सरकार की तरफ से जो पेंशन बढ़ोतरी की गई है वह हरियाणा राज्य सरकार द्वारा की गई है। हरियाणा के मुख्यमंत्री द्वारा दो सौ पचास रुपये की बढ़ोतरी पेंशन में कर दी है। आपका जो भी राज्य है आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा ताकि हम आपको बता सकें कि किस राज्य में सरकार कितनी बढ़ोतरी कर रही है। अब सभी राज्यों में पेंशन बढ़ोतरी की जाएगी। दोस्तों, कई बड़े राज्य हैं जिनमें सरकार द्वारा ऐलान भी किया गया है कि सरकार उनकी पेंशन में बढ़ोतरी करेगी, सरकार उनकी बनते ही। अब जैसे ही बीजेपी की सरकार बनी दोस्तों, पहले ही चुनाव से पहले वायदा किया था, लेकिन अब वह दोस्तों वायदा पूरा कर दिया गया है। अब महिलाओं को जो है बारह सौ पचास रुपये की जगह दोस्तों पंद्रह सौ रुपये कर दिए जाएंगे। जी हाँ, वह वायदा सरकार पूरा कर रही है। हालांकि ladli behna yojana में तीन हज़ार रुपये हर महीने देने का वायदा किया गया है, लेकिन वह धीरे-धीरे बढ़ोतरी की जाएगी। तो ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। आई होप आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। आपसे हम निवेदन करते हैं कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करिएगा। चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को भी आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब जाते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।